Hello guys, welcome to my YouTube channel. और अब हम सुबह निकल चुके हैं अपने ट्रिप के लिए और अभी क्योंकि हमारी ट्रेन की जर्नी है तो सब अर्ली मॉर्निंग सब लोग हम लोग निकले और ट्रेन में हम लोग बैठे, पहले local में थे, फिर उसके बाद हमने ट्रेन पकड़ी वहाँ से थाने से और फिर चल पड़े हम। और ये मैं यहाँ पर ट्रेन में मैं दरवाज़े के पास क्यों खड़ी हूँ उसका रीज़न बता देती हूँ, because मैंने मेरा प्लान सबसे बाद में बना था और सबकी टिकट्स पहले से थी, तो मैं मुझे टिकट नहीं मिली थी, तो मैं <laughs> एसी में बैठी थी और मैंने जनरल का टिकट लिया हुआ था, टीसी चेक करने के लिए आया तो मैंने सोचा चलो यार थोड़ी देर के लिए घूम के आते हैं। तो फिर बस अब हम जो मेरा सीक्रेट प्लेस था वो था Lonavala. हम सब लोग आए हैं Lonavala और अभी हम station में हैं, Lonavala station पर। तो यहाँ से अब हम पकड़ेंगे ऑटो या कुछ भी बाहर से हम गाड़ी करेंगे और हम पहुँचेंगे resort. हम लोगों ने यहाँ पर 7AppleResort बुक किया था और एक्चुअली पहले से ही सब कुछ बुक था। मैंने पहले ही बताया कि मेरा प्लान सबसे बाद में बना था और हम लोग सीरियसली बहुत इंजॉय कर रहे थे, मज़े कर रहे थे और बारी-बारी से हम लोग क्लिप यानी कि शूट कर रहे थे सब एक दूसरे का। मैं सच बताऊं वैसे मुझे ट्रेन के ट्रैवलिंग में उतना मज़ा नहीं आता है, लेकिन आज मुझे कि पता नहीं क्यों बहुत मज़ा आ रहा था और मैं बहुत इंजॉय कर रही थी। मुझे बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि हम चार पांच लोग थे और मेरे लिए एक पिकनिक था एक, क्योंकि मैं मैंने जैसे पहले भी बताया कि मैं लेडीज़ ग्रुप में मैं कभी नहीं गई हूँ। और बस मैं अब हम सब लोग निकल पड़े हैं अपने resort के लिए। पहले ये लगा कि resort नज़दीक है, लेकिन resort काफ़ी दूर था। तो अब हम पहुँचे 7AppleResort। जब हम वहाँ अंदर पहुँचे तो हमें पता चला कि रूम रूम जो है अभी वो क्लीन हो रहे हैं, तो थोड़ा सा टाइम जाएगा, हमें वेट करना पड़ेगा। Then हम लोगों ने डिसाइड किया कि चलो हम आसपास घूम कर आते हैं थोड़ा सा। बैग्स हमने रख दिए हॉल में, वहाँ लॉबी में, और फिर हम वहाँ से चले गए बाहर घूमने के लिए। फ्लावर कितने प्यारे लग रहे हैं ना। और यहाँ पर ये फ़िश टैंक था जिसमें बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर की जो फ़िश थी वो थी। तो अभी हम करते क्या, हमने सोचा चूँकि चलो कोई बात नहीं, आ, कुछ ना कुछ तो अब आए हैं तो हम कुछ ना कुछ तो एक्टिविटी करते ही रहेंगे। तो पहले हम लोग वहाँ पे थोड़ी देर बैठे, हम लोगों ने welcome drink लिया और उसके बाद थोड़ा सा हम बाहर की तरफ गए। जब बाहर की तरफ हम गए, क्योंकि हम resort के आसपास ही घूम रहे थे, resort के अंदर ही पीछे की तरफ बैक साइड में हम लोग बाहर निकले तो देख रहे थे कि वहाँ पर एक South Indian wedding हो रही थी और जो ब्राइड थी वो रेडी होकर आई थी और वो इंस्ट्रक्शन दे रही थी कि मैं एंट्री ऐसे करूँगी ऐसे करूँगी। तो काफ़ी देर तक वो लोग प्लानिंग करते रहे, तो हम उन्हें देखते रहे, उनकी ड्रेसअप वगैरह, उनका सब जो वो करने वाले थे, हमें बड़ा मज़ा आ रहा था क्योंकि चलो कुछ तो हम एक नया देख पा रहे हैं, क्योंकि हमने South Indian wedding कभी नहीं देखी थी। खैर यहाँ भी हम बाहर से दूर से ही हम देख रहे थे।
तो क्या ही हो गया। वैसे भी ब्राइड तो हमें दूर से ही देखने को मिलती है, चाहे वो घर की भी शादी हो, क्योंकि वो इतना रेडी होती है और उसके बाद वो सीधा जाके स्टेज पे बैठ जाती है। तो कभी निमंत्रण में जाते हैं तो आप देखते हैं कि हम दूर से ही दर्शन करते हैं ब्राइड के, तो यहाँ भी हम दूर से ही देख रहे थे। फिर हमने देखा कि एंट्री में जो ब्राइड थी वो डांस कर रही थी और साउथ इंडियन डांस था और काफ़ी कुछ नया हमें लग रहा था। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरह से ये लोग वेलकम डांस कर डांस कर रही हैं। तो ये इस तरह से हम लोग वहाँ पर जब तक हमें रूम नहीं अलॉट हुआ तब तक। वहीं बैक साइड में गेम जोन था जहाँ पर हमने थोड़ा सा और टाइम स्पेंड किया। वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट गेम्स थे जो हमने एंजॉय किया, हम लोग मिलके खेले वहाँ पर। तो इस तरह से हमने वहाँ पर जो हमारा रूम अलॉट होने का टाइम था और वो वहाँ पर हमने स्पेंड किया वो टाइम। और अब हम क्या करते, थोड़ा सा बोर भी फील करने लगे थे। खैर कोई बात नहीं, जब तक हम लोगों ने बातें भी करी कि चलो हम एक काम करेंगे, बैग रखने के बाद सीधा हम खाना खाने के लिए जाएंगे, क्योंकि दोपहर हो चुकी थी और साढ़े बारह बज चुके थे। तो ये था कि अब हम जाएंगे खाना खाने के लिए, क्योंकि सुबह सुबह सब लोग अर्ली मॉर्निंग के निकले हुए थे तो भूख भी बहुत तेज़ लग रही थी। तो खेल तो रहे हैं हम लोग, लेकिन सच में पेट में चूहे दौड़ रहे थे एक तरह से देखा जाए तो। फिर हम लोगों को रूम मिला, खैर हमें रूम मिल गया। और अब मैंने सोचा क्यों ना मैं सब आप सब लोगों को रूम टूर भी करा देती हूँ। तो साथ ही साथ हमने किया रूम टूर। और ये है रेस्टोरेंट। हम लोग सोच रहे थे क्यों ना चलो रेस्टोरेंट में एक बार देख लेते हैं कि वहाँ पर मेन्यू में क्या-क्या है। अगर वहाँ पर हमें ठीक-ठाक सब कुछ मिल जाता है, मतलब हमारे बजट में भी मिल जाता है, तो हम यहीं पर खाना खा लेंगे, हम बाहर नहीं जाएंगे, क्योंकि हमारे रूम के साथ में सिर्फ ब्रेकफास्ट था, लंच या डिनर नहीं था। तो फिर हम लोग देख रहे थे, तो हम लोगों ने कैलकुलेट किया, हमें समझ में आया कि अगर हम बाहर जाकर खाना खाते हैं तो हमारे लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ पर एक सब्ज़ी ही चार सौ रुपये की थी। तो हमें लगा नहीं यार, बाहर ही जाकर हम खाना खा कर आते हैं। तो खैर कोई बात नहीं, हमने यहाँ पर सारा मेन्यू पल उलट पलट कर देख लिया। हम फिर चल पड़े अपने रूम की तरफ और हमें रूम की की तो मिल चुकी थी, जैसा कि आप जानते हैं कि रूम की की ऐसे ही मिलती है वहाँ पर। हम रूम की की लेकर गए और फिर जब हम जा रहे थे तो मेरे मन में एक ख़याल आया, हाँ मैं पहले भी बोल चुकी कि मेरा मन कर रहा था कि चलो हम रूम रूम टूर कर लेते हैं, तो मैं आपको अभी दिखाने वाली हूँ रूम। तो बस जल्दी से करते हैं रूम में एंटर और देखते हैं हम कि रूम कैसा है, क्योंकि रूम में मैं बहुत कुछ देखती हूँ। तो हमारा रूम कुछ इस तरह से है और इसमें आगे जो है वो माउंटेन व्यू है। रूम काफ़ी अच्छा है। मैं रूम में सबसे ज़्यादा प्रेफर करती हूँ वॉशरूम बाथरूम कि वो कैसा है, तो सबसे पहले मैं वो चेक करूँगी जाकर अभी, क्योंकि मेरे लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। रूम थोड़ा सा कम अच्छा होगा चलेगा, लेकिन वॉशरूम बाथरूम बहुत क्लीन और अच्छा होना चाहिए। खैर वो भी हमें अच्छा ही मिला। इधर इसके पीछे है, बाथरूम है और <clears throat> वहाँ पर शावर भी है। तो इसके बाद फिर क्या ही था हम लोग, मैंने सोचा रूम टूर एक बार रिपीट कर देती हूँ। तो इस तरह से एंट्री है और एंट्री के बाद जस्ट हमारा बाथरूम था और उसके बाद है पूरा रूम जहाँ पर बेड है और यहाँ पर एक कैटल है और साथ ही साथ कॉफ़ी और शुगर वगैरह ये सब रखी हुई है। तो ये हमारा रूम है और आगे है माउंटेन व्यू बैठने के लिए ये है और बाहर है बालकनी जहाँ पर आप बैठ के कॉफ़ी के मज़े ले सकते हैं या बैठकर गैप गपशप कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारा रूम था और उसके बाद हम लोग निकल पड़े खाना खाने के लिए क्योंकि बर्दाश्त से बाहर हो रहा था। मैं तो रेडी भी नहीं हुई थी क्योंकि मैंने हैंड वॉश किया प्रॉपर और अपना फेस वॉश किया और फिर बस निकल पड़े। मैंने सोचा रेडी होने से अच्छा है क्योंकि बाहर में जाना है और धूप भी थी, बहुत सारी चीज़ें थी तो मैं रेडी नहीं हुई। हम लोग गए वहाँ पर एक अन्नपूर्णा रेस्टोरेंट है तो वहाँ पर गए हम खाना खाने के लिए और फटाफट हम लोगों ने ऑर्डर किया जिसमें कि मसाला पापड़ था, क्रिस्पी पनीर था और बाकी सब कुछ खाने का था और काफ़ी अच्छा था, टेस्ट काफ़ी अच्छा है वहाँ का। अगर कभी जाएँ तो आप अन्नपूर्णा रेस्टोरेंट जा सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट था वो और हाइजीन प्रॉपर थी, मतलब मैं क्लीनिंग बहुत देखती हूँ उस हिसाब से तो बहुत अच्छा था। तो इस तरह से हम लोगों ने वहाँ पे लंच किया और लंच करके हम आ गए रूम पर वापस। हम फ़ोटो क्लिक कर रहे थे तो जो हमारी एक दूसरी फ्रेंड है उसने कहा कि क्या आप फ़ोटो लेने वाले हो आप इसमें <laughs> जो क्रिस्पी पनीर था, तो मैंने कहा नहीं नेचुरल रहो, अगर कुछ मिलता है तो ले लेते हैं, नहीं तो वैसा कुछ नहीं है कि स्पेशली मैं फूड का कोई शूट नहीं करने वाली हूँ। तो बस हम लोगों ने वहाँ पर मज़े करते करते अपना लंच इंजॉय किया और बाद में लंच के बाद वापस resort आए और हम लोगों ने सोचा कि चलो यार चलते हैं पूल। तो हम लोग वापस आने के बाद आधा एक घंटे हम लोगों ने थोड़ा रेस्ट किया और उसके बाद हम नीचे आ गए पूल की तरफ। ये था कि चलो चलते हैं, थोड़ी स्विमिंग करते हैं। पता चला कि उसमें मेढक पड़ा हुआ था एक मरा हुआ, <laughs> तो हम में से किसी की हिम्मत नहीं पड़ेगी हम जाके वहाँ पे स्विमिंग करें। और बाय the way हमने उसको निकलवा के बाहर तो फेंकने के लिए बोल दिया जो वहाँ पर काम करने वाले लोग थे, लेकिन फिर भी हमारे में से किसी की हिम्मत नहीं पड़ी कि अब हम उस पानी के अंदर भी जाएँ। फिर हम लोग कर रहे थे चिट चैट वहाँ पर बैठ के, जो जब दो लेडीज़ एक साथ बैठती हैं, दो लड़कियाँ एक साथ बैठती हैं तो क्या होता है, बस वही हो रहा था। तो हम लोगों ने करी खूब मस्ती। वहाँ से वापस आए हम लोग साढ़े छः बजे और फिर ये था कि अब बाहर जो डिनर करने जाने की तो कोई हमें हिम्मत थी नहीं। हम लोग इतना सारा सामान लेके गए थे, वहाँ पर बैठ कर रूम पे हम सब लोगों ने मिलकर भेल बनाए, म्यूज़िक एंजॉय किया, साथ ही साथ हम लोगों ने चाय भी पी और चाय था, बहुत सारे snacks थे और भेल थी, हम लोगों ने वहाँ पर खाया और हमारा डिनर हो गया। साथ ही साथ फिर हम लोगों ने वहाँ पर ताश पत्ती भी खेली और मैं ताश पत्ती पहली बार खेल रही थी, मुझे बड़ा मज़ा आ रहा था सीरियसली। <laughs> उसके बाद हम गए नीचे दोबारा फिर से ग्यारह साढ़े ग्यारह के आसपास और हम लोगों ने सोचा कि चलो क्यों ना अब हम थोड़ा सा बाहर नीचे एंजॉय कर लेते हैं। तो हम लोगों ने किया पूरी प्रॉपर्टी में फ़ोटोशूट अपना किया हम लोगों ने।
और उसके बाद हम गए गेम जोन और वहाँ पर भी हम लोगों ने गेम एंजॉय किया, बहुत सारा फ़ोटोशूट किया। ये रात का वक्त है जब हम लोग नीचे अपना snacks डिनर करने के बाद <laughs> हम लोग नीचे आए थे फ़ोटोशूट के लिए। तो ये वही वक्त है और काफ़ी अच्छा लग रहा था, एकदम सूना सूना सा था, तो ऐसा लग रहा था कि बस हम चार लोग हैं और कोई है नहीं वहाँ पर, तो मज़ा आ रहा था थोड़ा। फिर वापस रूम में आए और हम लोग सो गए। सुबह हुई, उठी, बस ये था कि चलो ब्रेकफास्ट करते हैं। <laughs> तो हम लोग गए ब्रेकफास्ट करने, इतनी सारी वैरायटी देखकर हम लोग दंग रह गए। काफ़ी अच्छा था और सब का सब पूरा प्योर वेज था, तो कुछ ऐसा सोचने के लिए नहीं था, सारा का सारा हेल्दी था। बहुत अच्छा लगा हमें देख के कि चलो यार खाते हैं ब्रेकफास्ट। तो हम लोगों ने जम के किया ब्रेकफास्ट। ये मैं आपको दिखाती हूँ कि ब्रेकफास्ट में क्या-क्या है वहाँ पर, और काफ़ी कुछ वैरायटी थी यार वहाँ पर, तो मज़ा आ गया खाना खाना। मतलब हमारे तरह से देखा जाए तो हम लोगों का आधा लंच हो गया है, क्योंकि हम लोगों ने साढ़े दस, हाँ दस बजे गए थे हम लोग ब्रेकफास्ट करने, तो एक तरह से देखा जाएगा तो ये हमारा हाफ लंच तो हो ही गया। तो ये सब हम लोगों ने वहाँ का जो फूड था, जो वहाँ का ब्रेकफास्ट था, वो हम लोगों ने खूब इंजॉय किया। काफ़ी देर तक वहाँ हम लोग बैठे। बाद में हमें ये पता चला यार थोड़ा और जल्दी आना चाहिए था कि दो तीन घंटे तक वहाँ पर आराम से कुछ ना कुछ खाते रहो। <laughs> लेकिन हम लोग उतना फूडी भी नहीं है कि हम इतना बैठ पाएंगे, तो ऐसा बस सोचना ही सोचना था, बोलने भर के लिए थे, बट ऐसा हम कर नहीं सकते थे। तो उसके बाद हम लोगों ने यही सब ब्रेकफास्ट किया। सोचो इतने सारे में हम सब सबने ऐसा ही सब किया था। उसके बाद वापस हम लोग को चेकआउट करना था, तो चेकआउट करते वक्त हम देख रहे थे वाह यार कितना क्राउड है, पता चला वीकेंड की वजह से। तो फिर इसकी वजह से फिर मैंने, मुझे याद आया अचानक, यार मेरी सेल्फी स्टिक कहाँ गई। मैं थोड़ा सा वरीड कर रही थी क्योंकि मेरी सेल्फी स्टिक पता नहीं कहाँ चली गई। फिर मुझे पता चला कि मेरी एक फ्रेंड ने अपने बैग में सेल्फी स्टिक रख लिया है, क्योंकि मैं छोड़कर रूम पे आ गई थी। मुझे बहुत अच्छा लगा, उसने इतना केयर किया <laughs> क्योंकि हमारे लिए छोटी छोटी चीज़ें बहुत मैटर करती है। तो वापस बस अब हम लोग चेकआउट कर रहे हैं और अब हम निकल रहे हैं बाहर की तरफ। बाहर हम पूरी प्रॉपर्टी डे में अगर देख रहे थे तो इतना अच्छा लग रहा था, लग रहा था यार ये कल ना वो जो South Indian wedding थी ना, उसने पूरा जो बैक बैक साइड था ना पूरा घेर लिया था। लेकिन आज जब वापस हम आने को हुए तो प्रॉपर्टी बहुत अच्छी लग रही थी, वो resort काफ़ी अच्छा था। वापस हम आ रहे हैं, रास्ते में हैं, अभी हम गाड़ी में हैं, वापस हम ट्रेन में नहीं आ रहे हैं, वापस हमने गाड़ी करी आने के लिए, तो हम गाड़ी में आ रहे हैं और रास्ते से हम मैप्रो होते हुए आएंगे। तो ये जो मेरा व्लॉग है ये रास्ते का, वो यहीं तक हम व्लॉग करने वाले हैं। इसके बाद जो मैप्रो का व्लॉग है वो मैं अनदर व्लॉग करने वाली हूँ, क्योंकि व्लॉग की जो लेंथ है वो बढ़ती चली जा रही है, फिर आप लोग हो जाएंगे बोर। तो ये हमारा Women'sGroup का जो ये व्लॉग है, जो ट्रिप है, हम, मैंने या हम सब ने तो बहुत इंजॉय किया, सबने अपना अपना फीडबैक दिया था। लेकिन सीरियसली मेरे लिए तो ये फ़र्स्ट टाइम था तो मैंने बहुत ही इंजॉय किया, मुझे बहुत मज़ा आया जाकर। और हम लोग रास्ते में प्लान कर रहे थे कि चलो अब नेक्स्ट ट्रिप कहाँ का होगा, ये वो बहुत सारी बातें हुई रास्ते में। तो ये था कि ये बातें रास्ते ही तक ना रह जाएं कहीं, आगे आगे का जो नेक्स्ट प्लान है तो जाने के दो चार दिन पहले, दस दिन पहले ही बनाएंगे, अभी से हम कोई प्लान नहीं करते। तो बस रास्ते में हम लोग यही गपशप करते हुए वापस आ रहे थे और रास्ते पर हम लोगों ने फिर क्या ही था, सब लोग अपना अपना फीडबैक दे रहे थे कि वहाँ पर ट्रिप कैसा लगा, तुम्हें वहाँ का ट्रिप कैसा लगा, सब लोग ऐसे ही बता रहे थे। ये मैं भी उनमें से एक थी। मैंने कहा मुझे तो पूरा ट्रिप अच्छा लगा और इस ब्लॉग में मैं बार बार बोल रही हूँ, लेकिन हम तीनों लोगों को, बच्चे को भी अगर इंक्लूड करें उसको भी, बच्चे का नाम हृदय है, हृदय को मैं हृदय से धन्यवाद करती हूँ क्योंकि ये इसने मुझे ब्लॉग बनाने में बहुत हेल्प करी है। सच में love you, love you, love you हृदय। और फिर हम सब लोगों ने अपना अपना ये फीडबैक दिया कि हम सब लोगों ने ये ट्रिप बहुत अच्छे से इंजॉय किया और हम सबको बहुत अच्छा लगा। ट्रिप हमारा वन डे का था, लेकिन हम लोगों ने फुल इंजॉय किया, बिल्कुल भी हम लोगों ने टाइम वेस्ट नहीं किया, वहाँ पर हम लोगों ने सब कुछ इंजॉय किया। उसके बाद रास्ते में हम आए मैप्रो होते हुए। मैप्रो का व्लॉग है वो मेरा अनदर व्लॉग है, आप देखें मैप्रो में काफ़ी कुछ हम लोगों ने फ़ोटो शूट किया है, वहाँ की मैंने काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई हैं, तो आप देखिए नेक्स्ट व्लॉग। मेरा ये व्लॉग आपको कैसा लगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। हम आपको फिर से मिलते हैं हमारे न्यू व्लॉग नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।